अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं आपको एकदम परफेक्ट तरीका शेयर करूंगी आपके साथ में चाय बनाने का। जैसे बाहर या ढाबे में चाय जैसी बनती है ना, सेम वैसे ही चाय मैं आज आपको बनाना सिखाऊंगी। एकदम इजी तरीका है, बहुत ही आसान है और इस तरीके से एकदम परफेक्ट masala chai बनकर तैयार हो जाती है। तो उसके लिए क्या किया है, मैंने दो कप यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया है और पानी में ना अच्छा सा एक बॉईल आने देना है। जब इसमें एक बहुत ही अच्छा सा बॉईल आ जाएगा ना, तब हम जो भी मसाले इसमें ऐड करने हैं तो हम ऐड करेंगे। तो पानी में अच्छा सा एक उबाल आ गया है। मैंने अब इसमें तीन लौंग ऐड की है, साथ ही दो छोटी वाली इलायची ऐड की है। इससे बहुत अच्छी खुशबू आती है चाय में। साथ ही वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर अदरक ली है। अदरक को मैंने कूट कर लिया था, इसे अच्छे से मैंने कूट लिया था छीलने के बाद में, और वो मैंने इसमें ऐड की है। पानी में जब तक सारा आ, मसाले का जो टेस्ट नहीं आ जाता, इसका कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता, तब तक हम इसमें अच्छा सा एक बॉईल आने देंगे। फिर बाद में जब कलर चेंज हो जाएगा, जैसे कि देखिए चेंज हो गया है, तो मैं इसमें चाय पत्ती का इस्तेमाल करने वाली हूँ। ये जो हम चाय बना रहे हैं, इसमें आप जो भी चाय पत्ती इस्तेमाल करती हैं ना, जिस किसी ब्रांड की, उससे भी बहुत अच्छी चाय आपकी बनने वाली है। तो दो चम्मच मैंने चाय पत्ती का इस्तेमाल किया है। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने दो टेबल स्पून ही शक्कर का इस्तेमाल किया है। शक्कर इसमें ऐड करने के बाद हम इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकने देंगे चाय को। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर भी आ गया है और बहुत ही अच्छे तरीके से चाय पक रही है। आप चाय सही से पकती भी नहीं है, उसमें दूध ऐड कर देते हैं तो टेस्ट इसका बिगड़ जाता है, इसलिए आपको इसे अच्छे से इसमें उबाल आने देना है। थोड़ी सी क्वांटिटी जब कम होने लगेगी चाय की, तब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दो कप पानी में ही मैंने दो कप ही दूध का इस्तेमाल किया है। दूध इसमें ऐड करने के बाद सारी चीज़ें तो हमने इसमें ऐड कर दिया। अब इसको ना अच्छे से उबाल आने देंगे। इसमें बहुत अच्छा सा उबाल आना है इसके अंदर। तकरीबन तीन मिनट तक आपको इसे बहुत अच्छे अच्छे तरीके से पकाना है, इसका कलर चेंज होने तक।
नॉर्मली जब आप चाय बनाते हैं तो सारे मसाले चाय में एक साथ ही ऐड कर देते हैं और चाय बनाना शुरू कर देते हैं, लेकिन चाय बनाने का जो सही तरीका है वो ये है कि जब आप चाय बनाएं उस वक्त पहले पानी में एक अच्छा सा बॉईल आने दें, उबाल आने दें। जब चाय पानी में अच्छा सा उबाल आ जाए तभी आप उसके अंदर मसाले ऐड कीजिए, तब जाके आपकी चाय बहुत ही ज़्यादा अच्छी और कड़क सी बनकर तैयार होती है। चाय पीने का मज़ा कड़क चाय में ही होता है। स्पेशल बनकर तैयार होगी आपकी चाय अगर आप सेम ऐसे ही तरीके से बनाएंगे। अब आप देख सकते हैं चाय का कलर चेंज होने लगा है, ऊपर थोड़ी सी बालाई भी आनी शुरू हो गई है। तो इसका मतलब ये है कि चाय हमारी बहुत ही <coughs> अच्छी और परफेक्ट सी बनकर तैयार हो गई है। आप चाहे तो इसमें अलग से मसाला भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कोई ज़रूरत नहीं है चाय मसाला ऐड करने की। हमने जो भी मसाले डाले हैं ना उसमें ही बहुत अच्छी चाय बनकर तैयार हो जाएगी। तो गर्मा गर्म सर्व कीजिए आप चाय को। इसे रस्क के साथ में खाइए, बिस्किट के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने वाला है आपको। I hope आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आती है तो लाइक के बटन पर ज़रूर क्लिक कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइए। बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.